मनीष कश्यप का विरोध क्यों करते हैं आप? खिलाफे बोलते हैं।
खिलाफ नहीं बोलते।
तो नमस्कार, स्वागत है आप सभी का एक नए वीडियो में। आज की इस वीडियो में हमारे साथ हैं किशन जी, जो सबसे बढ़िया पत्रकार हैं और पत्रकार के साथ साथ इन्होंने फिल्म में भी काम कर चुके हैं। तो चलिए इनसे बात करते हैं मनीष कश्यप जी के बारे में। सर बहुत बहुत स्वागत है हमारे चैनल में, कैसे हैं आप?
मैं बहुत अच्छा हूं और आपके जितने दर्शक हैं सबको धन्यवाद है, शुक्रिया है।
बहुत अच्छा पत्रकार आपको माना जाता है। पत्रकार के साथ साथ लोग आपके आवाज को भी पसंद करते हैं। तो मनीष कश्यप के बारे में क्या कहना चाहते हैं?
मनीष कश्यप भी अच्छा कर रहे थे
जी।
और करते करते गड़बड़ा गए और ऐसा गड़बड़ाए कि जेल भेजे गए।
जी। जी।
मुझे लगता है कि जो लोग भी पत्रकारिता करते हैं उनको ऐसे काम करते करते गड़बड़ाना नहीं चाहिए, हड़बड़ाना नहीं चाहिए, नहीं तो आप इसी तरह जेल भेजे चले जाएंगे। तो जब जेल चले जाएंगे तो फिर आपका क्या होगा ये आपको सोचना है।
जी जी।
तो ऐसा ही हो गया मनीष कश्यप के साथ।
बहुत सारे पत्रकार का कोशिश था कि हम भी मनीष कश्यप बने, इसके बारे में क्या?
हम्म। आप किशन कुमार बन सकते हैं? नहीं बन सकते हैं।
नहीं बन सकते,
मैं आपकी तरह बन सकता हूं?
नहीं बन सकते।
नहीं बन सकता हूं। आप किसी की तरह नहीं बन सकते हैं और कोई व्यक्ति आपकी तरह नहीं बन सकता है।
जी जी
तो इस तरह की चीजों को लोग भले ही कहते हों, कोई मनीष कश्यप नहीं बन सकता है और मनीष कश्यप भी दूसरे की तरह नहीं बन सकते हैं।
जी।
मनीष कश्यप इकलौते ऐसे व्यक्ति नहीं है जिन्होंने भ्रष्टाचार का विरोध किया हो, गलत का विरोध किया हो, तमाम चीजों का विरोध किया हो। उनसे पहले बहुत सारे लोग भ्रष्टाचार का विरोध करते करते मर गया, उनका श्राद्ध बीत गया, कजिया बीत गया, कोई याद भी नहीं करता है अब।
सही बात।
मनीष कश्यप कोई बहुत बड़ा आंदोलनकारी नहीं है, बहुत सारा लोग भ्रष्टाचार का विरोध किया, लेकिन भ्रष्टाचार हमारे यहाँ कभी खत्म नहीं होगा। जानते हैं क्यों?
क्यों?
क्योंकि भ्रष्टाचार हम लोग ही फैलाते हैं। जब आप किसी ऑफिस में जाते हैं काम कराने के लिए, तो आप या हम अधिकारी को कहते हैं कि सर कुछ ले दे के पहले हमरे काम कर दी, तो वो क्यों नहीं लेगा पैसा?
हमरे काम। सही बात,
तो मनीष कश्यप के चिल्लाने से क्या होता है?
कुछ नहीं होगा।
भ्रष्टाचार रहेगा और हमेशा रहेगा।
अच्छा, जब मनीष कश्यप सही से जो भी गरीबों का कहते हैं कि आवाज उठाते थे, जो भी गलत काम होता था उस पर आवाज उठाते थे, तो इनका इनका चलते चलते राह कैसे भटक गए?
राह भटक गए नेताओं के चक्कर में आके। जब आप बहुत अच्छा करते हैं तो बहुत सारे पॉलिटिकल लोग आपसे जुड़ना चाहते हैं, बहुत आपका बड़ा नाम हो जाएगा तो लोग कहेंगे कि मेरे पार्टी से आके चुनाव लड़ लो, और वहीं पे आपका इल लग जाता है। समझ रहे हैं ना मैं क्या बोल रहा हूँ?
सही है, समझ
उसी समय आपका काम हो जाता है। तो ऐसे लोगों से दूर रहना है। और जो लोग इसमें पढ़ते हैं, पत्रकार को तो पॉलिटिक्स में आना ही नहीं चाहिए।
जी जी। नहीं नहीं आना चाहिए।
दूसरी चीज, उनको क्या चीज का कमी था कि नेताओं के चक्कर में पड़ने की जरूरत थी?
उनका सोच था नेता बनना।
नेता बन के क्या कर लेते हैं? नेता बनेंगे तो किसी पार्टी के प्रति वफादार बनना पड़ेगा, चाहे उस पार्टी में कितना भी खराबी हो। पत्रकार रहेंगे तो निष्पक्षता से किसी का भी बुराई और अच्छाई दिखा सकते हैं।
तो अगर सारा पत्रकार नेते बन जाएगा तो फिर पत्रकारिता करेगा कौन?
ये तो बात सही है,
काहे नहीं जी न्यूज के सारे लोग किसी किसी पार्टी को ज्वाइन कर लेते हैं, ये आज तक के लोग, इंडिया टीवी के लोग, एनडीटीवी के लोग, सब लोग नेते बन जाएगा तो पत्रकार कौन रहेगा?
सही बात। अच्छा सर, जो अ, मनीष कश्यप सर बोले थे कि हम 45 दिन में कि एक महीने में अ, बिहार सरकार को गिरा देंगे, इसी स, इसी बात पे लेकर विवाद छिड़ा था।
तो जेल में सरकार गिरा नहीं रहे हैं, 45 दिन में सरकार गिरा रहे थे या 90 दिन में, जेल के अंदर जाके गिरा ही रहे हैं सरकार, वहां से सरकार गिराना देना चाहिए।
जी। हम्म। सरकार कैसे गिर सकता है सर?
सरकार गिरता है उसके लिए आपको इतना बड़ा कद बनाना पड़ता है जिसका आप सोच भी नहीं सकते हैं।
सरकार गिराना इतना मामूली बात नहीं है।
बिहार के अंदर नीतीश कुमार अभी मुख्यमंत्री है ना, विपक्ष में भाजपा है, उनके पास तमाम विधायक हैं, सांसद हैं, तमाम तरह की चीजें हैं, नेता मंत्री सब कुछ है।
जी जी जी।
वो लोग भी चाहता है कि सरकार गिर जाए, कहाँ गिर रहा है?
नहीं गिरेगा।
उसकी व्यवस्थाएं होती हैं। आप एक वार्ड कमिश्नर भी नहीं हैं और चले हैं सरकार गिराने। सरकार गिराने के लिए, सरकार गिराने के लिए आपको विधायक दल का नेता बनना पड़ता है, ठीक ना? और विपक्ष में आपके पास सबसे ज्यादा विधायक चाहिए, तो आपके पास जब ज्यादा विधायक होगा तब ना सरकार गिराइएगा।
जी जी, ये तो बात
तो ये सब क्या नौटंकी है?
तो आपके कहने का मतलब कि मनीष कश्यप अच्छे पत्रकार होने के बाद चलते चलते उन्होंने राह भटक दिया। जब भी राजनीति में पैर रखे तभी उनका जो सिस्टम गड़बड़ हो गया और बोल दिए कि सरकार गिराना है, वहीं से उनका मामला गड़बड़ होते हुए वो अभी तक जेल में पहुंच गए।
तो जेल में पहुंच गए तो अपने करनी से पहुंच गए।
जी।
उनको कौन बोला था कि तेजस्वी से जाके उलझ लीजिए?
मतलब पत्रकार हैं और सरकार से डायरेक्ट लड़ना ये मामूली बात थोड़ी है।
उनको तेजस्वी से दिक्कत था, सरकार से दिक्कत नहीं था।
अच्छा अच्छा,
तो तेजस्वी के बारे में कह रहे हैं कि आपका सरकार गिरा देंगे, नीतीश कुमार आपका 90 दिन में सरकार गिरा देंगे। अरे गांजा उजा फूक लिया था का जी?
नहीं गिर सकता।
रात में गांजा मार लिए, लाइव आ गए हैं? अभी गांजा उजा मार के कोई लाइव आ जाता है, आप कुछ भी बोल देगा, ऐसा उहाते रहेगा।
लाइव
तो इस सब चीज को कोई मतलब नहीं है। रात में दारू पी लीजिए और लाइव आके कहिए कि हम जा रहे हैं केंद्र का सरकार गिराने। रे साला, तू पहले गिरने से बचना।
सही बात।
ये सब चीज है।
कहीं ना कहीं मतलब समझ लीजिए कि उन्होंने लास्ट में आगे चलकर उनके अंदर एक घमंड आ गया था कि जो लोगों के कुछ नहीं समझते थे।
देखिए, 5-6 मिलियन फॉलोअर किसी के पास आ जाएगा तो उसको लगेगा कि हम धरती का राजा हो गए हैं। लेकिन जब कानूनी कार्रवाई में कोई आदमी फंसता है, अगर गलती उससे होता है, तो 5-6 मिलियन में से 5-6 आदमी भी नहीं आता है जो ये कह दे कि भैया आपका केस हम ले लेते हैं। कोई नहीं आता है।
भाई मनीष कश्यप जब पत्रकारिता करते थे तो उनके साथ बहुत काफी लोग थे, उन कहीं चले जाते थे तो लाखों लोग पहुंच जाते थे इंटरव्यू लेने। अभी तो कोई नहीं सामने आ रहा है।
जनता के चढ़ावे में पड़िएगा तो ऐसे ही रेले जाइएगा। जनता का काम करने से कभी कुछ नहीं होता है। आपको बता दें, आप कहिएगा कि ये जनता को ये करना चाहिए, वो करना चाहिए, और जनता जानते हैं उल्टा उसी नेता को हमेशा हरवा देती है जो ज्यादा विकास करता है, और हमेशा लुटेरा, चोर, लफुआ, लतखोर, ये सबको नेता बना देता है सब।
ये तो बात सही कह रहे हैं।
जनता अच्छा नेता को जो इस बार बढ़िया काम किया वो अगले बार उसका हारना तय है, ये हमेशा होता है।
ये तो बात सही है, ऐसा होता है।
तो जनता के लिए ज्यादा सोचिएगा तो यही सब होता है।
अ, मनीष कश्यप का विरोध क्यों करते हैं आप?
कौन बोला कि विरोध करते हैं? कहाँ करते हैं?
हाँ।
कहीं दिखा आपको विरोध करते हैं? हम तो सच बताते हैं। हम तो ये बताते हैं कि अगले आदमी का तरीका गलत था अपनी बात कहने का।
जैसे सर काफी मीडिया में हम भी देखें कि आप कभी भी मनीष कश्यप के खिलाफ ही बोलते हैं।
खिलाफ नहीं बोलते हैं, समझने का फेर है। कोई मीडिया के लोग आते हैं तो हमको मनीष कश्यप के नाम पर घेरते हैं या आप मनीष कश्यप के लिए बोलिए। हम बोलते हैं कि आप अपना तरीका अच्छा कर लीजिए। अब कहीं गए आ किसी चीज के बारे में बोलिए कि रेल देंगे, ठेल देंगे, ये कौन सा पत्रकारिता है?
नहीं नहीं, ये पत्रकार का शोभा नहीं देता है।
ठीक ना? क्या रेल देंगे? रेलते रेलते खुद रेला गए हैं?
सही बात है, सही बात है।
इंजीनियर को रेल देंगे, ये कर देंगे, वो कर देंगे। आप देखे होंगे मनीष कश्यप को, मैं एक बड़ी चीज आपको बता रहा हूं।
जी जी
बीडीओ सीओ का जो लेवल होता है उसके नीचे के अधिकारियों के चैम्बर में ही घुसते थे
जी।
और सवाल पूछते थे। मनीष कश्यप को चाहिए था कि अधिकारियों के चैम्बर में घुसने का अगर शौक है तो डीएम, एसपी, डीएसपी, एसडीएम इन लोगों के ऑफिस में घुसना चाहिए और वहां माइक मुंह में घुसा के कहना चाहिए कि ये काम क्यों नहीं हुआ बताइए।
जी। जी जी।
तो वहां पर पता चल जाता कि पत्रकारिता क्या है। पता चलता कि जाते सीधा और उधर से आते लंगड़ते हुए।
इनसे कहीं झपट भी, कई जगह इनसे झपट भी हुआ था इस बात को लेकर।
वो तरीका ही नहीं है काम करने का।
मतलब पत्रकार का ये तरीका नहीं है कि किसी का ऑफिस में, किसी का मीटिंग में डायरेक्ट घुस जाना।
छपरा वीसी का कार्यालय, जेपीयू, उस कार्यालय में घुसे, मीटिंग चल रहा था, वहां पर बोले कि सेशन क्यों लेट है।
जी।
वहां पर गार्ड आया, गर्दन में हाथ लगाया और बाहर कर दिया। क्या इज्जत रह गया? वहां आपके गर्दन में हाथ नहीं लगा, पत्रकारिता के गर्दन में हाथ लगा।
कोई इज्जत नहीं,
और इसके बाद कोई बढ़िया पत्रकार भी जाएगा तो उसके गर्दन में भी हाथ लगाने में वो लोग नहीं सोचेंगे। तो पत्रकारिता का इज्जत आप गंवा रहे हैं और आपका इज्जत कोई करेगा?
नहीं करेगा।
आप इतना कहते हैं फौजी का बेटा, फौजी का बेटा, एगो आप ही फौजी के बेटा नहीं ना है, बहुत फौजी है और सबके पास बेटा है, तो सबका बेटा ऐसा ही करता है।
बहुत सारे हैं, सही बात।
तरीका से काम करिए, देश सेवा में लगे रहिए, अच्छा काम करिए, सरकार का गलत चीज का विरोध कीजिए, अच्छे का तारीफ भी कीजिए।
अच्छा सर, जो, जो ऐसा पत्रकारिता अभी कर रहे हैं उनके लिए क्या कहना चाहते हैं?
सीख के आए, मेरा मानना है जो उनसे बेहतर सीखा है उसके साथ रहें।
जी। जी।
आज सबको लीडर बनना है, सीखना कोई नहीं चाहता है।
जी जी। सही बात है।
सब चाहता है कि हमको सबसे ज्यादा सम्मान मिले, लेकिन वो चाहता है कि हम किसी का सम्मान नहीं करें, हम ही का लोग सम्मान करें, तो ऐसे नहीं होता है।
जी।
गुरु बनने के लिए पहले शिष्य बनना पड़ता है।
चेला बनना जरूरी है।
बिल्कुल, आज सीखना कोई नहीं चाहता है, सबको सितारा बनकर चमकना है।
जी, सही बात बोल रहे हैं आप।
हम लोग आज भी अपने सीनियर के पीछे झोरा ढोते हैं। जो भी हमारा गुरु है, जो भी हमारा सीनियर है, आदर्श है, हम उसके लिए शिष्य हैं। हाँ, बहुत लड़के हैं जो हमको बड़ा भाई मानते हैं, हमको कहते हैं कि आप अच्छा करते हैं, आपसे मैं सीखता हूं, वो मेरा बड़प्पन है।
सही बात है। कितन
लेकिन हम किसी को कुछ सिखाते नहीं हैं, क्योंकि हम खुद ही स्टूडेंट हैं।
सही बात। तो अभी हमारे साथ जुड़ चुके थे किशन जी, जो बहुत अच्छे पत्रकार भी हैं, अभिनेता भी हैं। तो नेक्स्ट वीडियो में फिर से हम इनके साथ मिलेंगे। जब तक के लिए नमस्कार।